Hello dear students, this is Praveen Kumar Jha. Welcome to Unique Classes of RightWay. आज इस चैप्टर की क्लास नंबर कौन सी है? ट्वेल्थ। क्लास नंबर कौन सी बेटा बताओ? ट्वेल्थ है शायद, ट्वेल्थ है। लिखिए क्लास नंबर ट्वेल्थ। पिछले क्लास में मैंने स्टार्ट करी थी पास्ट एडजस्टमेंट, तो थोड़ा सा मैंने कंट्रोल करके सवाल करवाए थे। आज हम सवाल करवाएँगे बिल्कुल अनकंट्रोल्ड होके। मतलब क्या सर, जो सवाल मन करेगा कोई भी सवाल कर सकते हैं। सबसे पहले लिखिए आप class number, class number twelfth. Fantastic. आइए जी बच्चा, क्या करेंगे इसमें बस सर हम लोग क्लास नंबर ट्वेल्थ में सबसे पहले लिखा जाए, आज हम कराते हैं आपको इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्टी। बड़ा सवाल है, अच्छा सवाल है। फिफ्टीन क्या सवाल है sir? X and Y are partners sharing profits in the ratio of what? बोलो। Three is to two. On thirty first March two thousand twenty one, after closing the books of account, their capitals are what? ten lakhs and twelve lakh fifty thousand respectively. On 1st March 2020, X, हाँ फर्स्ट मई, सॉरी, ध्यान सुनिएगा सवाल को, ध्यान से सुनिएगा। थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को उसका कैपिटल दे रखा है, मतलब closing capital. On first May 2020, X had introduced an additional capital of what? Two lakh fifty thousand, and Y withdrew one lakh twenty-five thousand from his capital.
X had introduced an additional capital two lakh fifty thousand और वाई ने निकाला कितना? एक लाख पच्चीस हज़ार। कब की बात है? फर्स्ट मई की बात है। क्लोजिंग कैपिटल दे रखा है, एडिशनल कैपिटल भी दे रखा है और ड्राइंग भी दे रखा है। और ये ड्राइंग किसका है? ड्राइंग कैपिटल का है। Withdrew one twenty five thousand from his capital. ये प्रॉफिट का ड्राइंग्स नहीं है। On first October two thousand twenty X drew five lakh from his capital. फिर से कैपिटल से निकाला गया और Y introduced six lakh twenty five thousand. After closing the account it was noticed that interest on capital six percent per annum has been omitted. सब कुछ करने के बाद क्या पता चला? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल छः परसेंट अभी तक इंक्लूड नहीं किया गया है। During the year ended thirty first March two thousand twenty one, X drawings and Y's drawings were what? Two lakh fifty thousand and one lakh twenty five thousand. ठीक है जी। Profit before interest on capital during the year were what? Five lakh. Profit before interest on capital during the year were five lakh. Profit आपको दे रखा है पाँच लाख की, याद रखना लेकिन उसमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का कोई पंगा अभी तक नहीं हुआ है। Calculate interest on capital if capital are fixed and fluctuating. मान गए बात? राइट। क्या करना पड़ेगा बोलो? एक बार तसल्ली से सवाल को पढ़ लीजिए आप। इस सवाल ने सिर्फ आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालने के लिए कहा। लिखो हेडिंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, लिख लिया? और यहाँ टॉपिक क्या लिखो? फिक्स्ड। फिक्स्ड के केस में कैसे निकलेगा? फिक्स्ड कैपिटल सिस्टम में आप क्या समझते हैं बताओ? फिक्स्ड कैपिटल सिस्टम में, सुन रहे हो मेरी बात? हाँ, फिक्स्ड कैपिटल सिस्टम में क्या होता है कि आप प्रॉफिट और लॉस को कैपिटल अकाउंट में नहीं ले जाते हैं, रादर कहाँ ले जाते हैं? करंट अकाउंट में। अब अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालना है तो यहाँ पार्टनर के नाम क्या है? एक्स एंड वाई है। यहाँ लिखो एक्स, यहाँ लिखो वाई। और सबसे पहले वर्किंग नोट क्या लिख दो? वर्किंग नोट लिखो calculation of IOC. Working note क्या लिखोगे? कैलकुलेशन ऑफ, बोलो IOC. I am sorry, calculation of opening capital. Calculation of opening capital कैसे निकालेंगे? ये लिखो एक्स और ये लिखो वाई। यहाँ क्या लिखो? क्लोजिंग कैपिटल। क्लोजिंग कैपिटल कितना कितना बताइए? Ten lakh and twelve lakh fifty thousand. Ten lakh and twelve lakh fifty thousand. मान गए? ऐड क्या कीजिए इसमें? ड्राइंग्स। और ड्राइंग्स कितना प्लस करो? ड्रॉ ड्राइंग्स है पाँच लाख और दूसरा कितना है? हाँ, एक का पाँच लाख है, दूसरे का one lakh twenty five thousand है। ये है पाँच लाख, इसका one lakh twenty five thousand, यही है ना? एक्स का पाँच लाख, वाई का one lakh twenty five thousand. और इसमें लेस करो, एडिशनल कैपिटल कितना है? टू लाख फिफ्टी, हाँ, six lakh twenty five thousand, right. अब आ जाओ twelve point five lakh, twelve lakh fifty thousand, और ये कितना आया? सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये ओपनिंग कैपिटल आ गया, आ गया ना? अब इस पे निकालना, देखो यहाँ पे मैंने प्रॉफिट को लेस क्यों नहीं किया? क्योंकि प्रॉफिट ऐड ही नहीं किया था। पहले ऐड करते तभी तो लेस करते। प्रॉफिट को पहले ऐड ही नहीं किया तो अब लेस क्यों करेंगे? प्रॉफिट को पहले ऐड ही नहीं किया तो अब लेस क्यों करेंगे? मानते हो? क्योंकि ये फिक्स्ड कैपिटल सिस्टम है। अब यहाँ दूसरी पॉइंट, दूसरा पॉइंट क्या आ गया? Calculation of आईओसी क्या करें इसे बताओ। अब देखो मैं समझाता हूँ कैसे करो। देखो सबसे पहले लिखो यहाँ पे क्या, ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब बताओ पहले क्या हुआ है, पहले ड्राइंग्स हुआ है एडिशनल कैपिटल हुआ है? हाँ पहले पहले एक्स की बात ही कर रहा हूँ मैं, एक्स की बात कर रहा हूँ। एक्स के लिए पहले क्या हुआ है, एडिशनल कैपिटल कब हुआ है? फर्स्ट मई को हुआ है। इसका मतलब ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड उसका कैपिटल कितना महीना रहा? सिर्फ अप्रैल रहा, एक महीना रहा। उसके बाद अगले महीने से कैपिटल कितना हो गया उसका एडिशनल के साथ? नहीं, एडिशनल कैपिटल हुआ ना चौदह पंद्रह, पंद्रह लाख हो गया। पहले तो एडिशनल कैपिटल ढाई लाख ही हुआ है ना, तो एक महीने के बाद उसका कैपिटल पंद्रह लाख हो गया। और ये कब तक रहा बताओ? जब तक वो ड्राइंग नहीं करता। ड्राइंग कब किया है? ड्राइंग कब किया है बोलो? हाँ, ड्राइंग का डेट नहीं बता सकते। देखिए ड्राइंग कब किया उसने, एक अक्टूबर को ड्राइंग किया, एक अक्टूबर को ड्राइंग किया है। इसका मतलब ये चलेगा अब पाँच महीने तक। उसके बाद कितना बच गया उसका कैपिटल? दस लाख। ये कब तक चलेगा? छः महीने तक। मान गए जी? बोलो। हाँ सर, हाँ अपने तर, मेरे तरीके से करो, उस तरीके से मत करो। बारह लाख पचास हज़ार एक महीना, हाँ बारह लाख पचास हज़ार एक महीना, पंद्रह लाख पाँच महीना और दस लाख छः महीने। अब इसका मल्टीप्लाई कर दो, ये क्या हो जाएगा? बारह लाख पचास हज़ार, ये कितना हो गया? सेवेंटी फाइव लाख, और ये कितना हो गया? सिक्सटी लाख। इन सबको प्लस कर दो, कितना हो गया देखो, इन सबको प्लस करो। ये प्रोडक्ट मेथड से निकाला मैंने, भाई तरीके से करो ना काम को, बेतरीके से मत करो। प्लस करो, कितना हो गया? Seventy five lakh, sixty lakh and twelve lakh fifty thousand. Seventy five plus sixty, एक लाख एक लाख पैंतीस हज़ार प्लस पैंतालीस, दो सैंतालीस, वन करोड़ सैंतालीस लाख पचास हज़ार।
हाँ वन करोड़ सैंतालीस लाख पचास हज़ार। अब इसका क्या करो, वन करोड़ सैंतालीस लाख पचास हज़ार का कितना परसेंट है capital? Six percent interest on capital है। सिक्स बाय हंड्रेड कर दो और वन बाय ट्वेल्व कर दो, क्योंकि प्रोडक्ट मेथड में एक महीने का निकालते हैं, याद है? भूल गए? हाँ हाँ, इसको इसको काटो, इसको काटो, ये टू हो गया। अब इसको काट दो, टू सेवन जा फोर्टीन, टू थ्री जा सिक्स, टू सेवन जा फिफ्टीन, नहीं two fourteen, seven three seven five zero, ये हो जाएगा seven three seven five zero, seven three seven five zero. मान गए? जल्दी बताओ, कितना सिंपल तरीके से निकल गया। यही काम किसके लिए करो अब, किसके लिए करो बताओ? वाई के लिए। वाई के लिए क्या करना होगा आपको? यहाँ लिखिए क्या, इनिशियल कैपिटल कितना है? सात लाख पचास हज़ार। इनिशियल कैपिटल है सात लाख पचास हज़ार। कितने महीने के लिए बताओ? सात लाख पचास हज़ार कितने महीने के लिए? एक्सक्यूज मी, क्यों? उसका कब ड्राइंग हुआ है? उसका पहले क्या हुआ है? वाई, वाई ने क्या किया है? वाई पहली बार ड्राइंग किया है, एक लाख पच्चीस हज़ार की ड्राइंग हुई है, इसका मतलब ये एक महीने के लिए रहेगा। उसके बाद उसका कैपिटल कितना हो गया? Six lakh twenty five thousand. ये कितने महीने के लिए? देखता हूँ नेक्स्ट ट्रीटमेंट कब हुआ है। आफ्टर that Y ने इंट्रोड्यूस किया एक अक्टूबर को, इसका मतलब ये भी फाइव मंथ्स है। और वाई ने इंट्रोड्यूस किया six lakh twenty five thousand, ये हो गया बारह लाख पचास हज़ार। ये कब हुआ है? छः महीना। सात लाख पचास हज़ार, छः लाख पच्चीस हज़ार एंड बारह लाख पचास हज़ार। मान गए जी? बोलो कितना हो गया ये? ये कितना हो गया? मल्टीप्लाई करो इसको, छः लाख इंटू पाँच thirty lakhs, thirty one, thirty one lakh twenty five thousand, इसका पचहत्तर लाख।
प्लस कर दो। सेवेंटी फाइव, सत्तर तीस, एक लाख छः हज़ार, एक लाख तेरह हज़ार, सॉरी एक करोड़ एक करोड़ तेरह लाख सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड। फिर से करके देखो एक बार। Seventy plus thirty one crore, पाँच एक छः लाख, सात छः तेरह लाख तेरह लाख पचहत्तर सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड, ठीक है ना? क्या करें इसका? One crore thirteen lakh seventy five thousand multiply क्या कर दें? छः by hundred multiply one by twelve. Product method मैंने सिखा रखा है तो क्यों नहीं करोगे? जिस दिन कैपिटल जितना चेंज किया उसके हिसाब से मैंने लगा दिया, और क्या किया मैंने? टू फाइव जा टेन, वन बचा। टू सिक्स जा ट्वेल्व, एक बचा। टू एट जा सिक्सटीन, वन बचा। टू सेवन जा फोर्टीन, फाइव बचा, वन बचा। टू फाइव जा ten, fifty six thousand eight seventy five, fifty six thousand eight seventy five, ठीक है? यस सर, ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आ गया किसका? वाई का आ गया। आप, मुझे लगता है कि शायद आप समझ पाए मैंने क्या किया है। ध्रुव समझ पाए? हाँ, प्रोडक्ट मेथड लगाया और एक महीने का निकाल दिया बड़े आराम से, बस। ये भी किया प्रोडक्ट मेथड। ये कब है? फिक्स्ड कैपिटल सिस्टम। और यही काम कब करना है? फ्लक्चुएटिंग कैपिटल सिस्टम। हेडिंग लिखिए, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल सिस्टम। सब कुछ यही करना है, बस यहाँ भी क्या है, यहाँ भी ओपनिंग कैपिटल निकालना है। पहला पॉइंट क्या होगा? Calculation of opening capital, calculation of opening capital. इसमें सब कुछ लेंगे, बस एक चीज और लेंगे, क्या लेंगे बोलो? इसमें हाँ एडिशनल कैपिटल को, हाँ एडिशनल कैपिटल को लेस करेंगे, प्रॉफिट को भी लेस करेंगे। इस केस में क्या होगा देखो, क्लोजिंग कैपिटल पर लिखेंगे एक्स वाई, फिर क्या लिखेंगे क्लोजिंग कैपिटल, कितना कितना है बताओ जल्दी से। एट ड्राइंग्स टेन लाख और ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड, यही है ना?
अब ड्राइंग्स कितना है? बोलो। ड्राइंग्स कितना है? ड्राइंग तो पता ही आपको, बता सकते हो क्या? पाँच लाख एंड एक लाख पच्चीस हज़ार, वही होगा। भाई जो यहाँ किया है ना, यहाँ पे देखो ना, ये किया है ना, ये सब कुछ करेंगे, इसमें से एक चीज़ और माइनस कर देंगे। क्या माइनस कर देंगे? मुझे पता है, ऐड ड्राइंग करो, लेस कैपिटल करो, लेस एडिशनल कैपिटल करो, तुम कर लेना जितना भी आएगा। मुझे पता है ये कितना आएगा, बताओ कितना आएगा? ये आएगा यही बारह लाख पचास हज़ार, सात लाख पचास हज़ार।
डायरेक्ट
नहीं नहीं, वैसे प्रेजेंटेशन ठीक नहीं होगा, सवाल में करोगे तो पूरा करोगे ना। लेस क्या करोगे? प्रॉफिट। प्रॉफिट कितना होगा? प्रॉफिट है कितना? प्रॉफिट देख, हाँ पाँच लाख दे रखा, थ्री टू बांट दीजिए, थ्री लाख और टू लाख, थ्री लाख और टू लाख। सब कुछ तो कर दिया मैंने ना, नहीं भाई ड्राइंग्स ऐड कर, ड्राइंग्स तो मैंने प्लस कर दिया ना।
सर नहीं, वो तो।
दो ड्राइंग कहाँ दे रखा है? ड्रॉ, हाँ प्रॉफिट की ड्राइंग अलग से दे रखी है। हाँ X drawing and Y drawing two fifty out of profit, ठीक है। तो ये जो ड्राइंग्स है जो प्रॉफिट से किया गया ये भी क्या होगा? प्लस होगा, दो पचास एंड एक पच्चीस। हाँ इसमें ऐड करेंगे, पहले कितना आ गया है? नौ लाख पचास हज़ार and five lakh fifty thousand. अब क्या ऐड करेंगे? ड्राइंग्स ऑफ प्रॉफिट, ऊपर क्या था? ड्राइंग्स ऑफ कैपिटल, नीचे क्या होगा? ड्राइंग्स ऑफ प्रॉफिट। बताओ कितना होगा? हाँ बोलो, वन लाख कितना है? अरे कितना है अमाउंट तो बताओ। दो पचास एंड एक पच्चीस, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड और एक लाख पच्चीस हज़ार प्लस करो कितना हो गया? बारह लाख।
और ये कितना हुआ? छः लाख सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड। इस पर अब उसी तरीके से निकाल लीजिए जिस तरीके से मैंने निकालने के लिए कहा है। निकाल पाओगे? एक बार ट्राई करो निकालने का। देखो जी बच्चों, मैंने ये ओपनिंग कैपिटल निकाल दिया। ओपनिंग कैपिटल निकालने के बाद आईओसी एक्स का निकालेंगे किस मेथड से? प्रोडक्ट मेथड से। क्या किया? बारह लाख की कैपिटल उसकी है सिर्फ वन मंथ के लिए। उसके बाद क्या हो गया? एक मई से उसने एडिशनल कैपिटल लगा दिया दो लाख पचास हज़ार। तो एडिशनल लगाते ही उसका कैपिटल कितना हो गया? फोर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड। और ये कितने महीने के लिए? फाइव मंथ्स के लिए। मल्टीप्लाई कर दिए। उसके बाद एक अक्टूबर को उसने क्या किया? कुछ ड्राइंग कर ली पाँच लाख की, कुछ क्या ज़्यादा ही कर ली। और याद रखना, drawing of profit is not considered while calculating IOC। समझ गए? ड्राइंग ऑफ प्रॉफिट को कंसीडर नहीं किया जाता है सिंस, हाँ नहीं, कैपिटल इफेक्ट होगा लेकिन ड्राइंग ऑफ प्रॉफिट को इंक्लूड नहीं करते इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालने के लिए। क्यों? उसका वजह है since on on drawings, on drawing of profit, on drawing of profit, ठीक है जी, since on drawing of profit interest on drawing is separately charged. मान गए? इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग पे, सॉरी ड्राइंग पे interest on drawing separately charge होता है, इसलिए इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को हम कंसीडर नहीं करेंगे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालते वक्त। फिक्स्ड में तो वैसे भी नहीं करते हैं और फ्लक्चुएटिंग में भी नहीं करेंगे। तुम्हारा ये क्वेश्चन बिल्कुल सही है कि सर फ्लक्चुएटिंग में भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग से हमारा कैपिटल तो कम हुआ ही है। देखो सॉरी ड्राइंग से तो कैपिटल कम हुआ है, ये ड्राइंग ऑफ प्रॉफिट है, हो जाने दो, लेकिन इंटरेस्ट निकालते वक्त उसको हम कंसिडर नहीं करते क्योंकि ड्राइंग पे अलग से इंटरेस्ट पार्टनर्स को पे करना होता है, किसको? फर्म को। मान गए? हाँ, इसलिए किसको कंसिडर करेंगे? सिर्फ कंसिडर करेंगे drawing of capital and additional capital. Drawing of capital and additional capital are only concerned while calculating बोलो आईओसी। हाँ आईओसी कैलकुलेट कर while calculating IOC, ठीक है, राइट सर। वाई का तो निकाल लोगे, वाई का तो खुद से निकाल लोगे, वाई का कोई दिक्कत तो नहीं है, सेम तरीके से निकालना है भाई। आपने आ गया six, six lakh seventy five thousand है, उसमें प्लस माइनस करना और निकाल लेना। कितना देखने में कितना बड़ा सवाल लगता है और कॉन्सेप्ट भी कितना स्ट्रांग इसमें है। आपके लेवल के लिए ये आप काफ़ी अच्छा स्ट्रांग कॉन्सेप्ट माना जाएगा इसको। माने, मान गए बात को? हाँ, तो ध्यान रखना इस चीज़ को और करना इस सवाल को, बड़ा अच्छा सवाल है। आइए देखना, बच्चे गलती कर सकते हैं। जब कभी आप ओपनिंग कैपिटल निकालोगे, फिक्स्ड से निकालोगे ओपनिंग कैपिटल, तो एडिशनल कैपिटल क्या करेंगे, माइनस, और ड्राइंग ऑफ कैपिटल क्या करेंगे, प्लस। ड्राइंग ऑफ प्रॉफिट का कोई ट्रीटमेंट नहीं करेंगे। किस केस में? फिक्स्ड कैपिटल सिस्टम में, ठीक है। अगर फ्लक्चुएटिंग कैपिटल सिस्टम हो तो, तो फिर एडिशनल कैपिटल भी जाएगा, ड्राइंग ऑफ कैपिटल भी जाएगा, ड्राइंग ऑफ प्रॉफिट भी जाएगा। कोई गिला शिकवा तो नहीं है? नहीं सर, नो सर। आ जाओ जी 49 पे सवाल पढ़िए। 49, P Q R are the partners in a firm. P Q R partners in a firm. Their capital account stood 3 lakh, 1 lakh 50,000 and 1 lakh 50,000 respectively on 1st April 2020. ध्यान दीजिएगा। As per the provisions of the deed, R was to be allowed a remuneration 36,000 per annum. Interest 5% per annum was to be provided on capital. Profit were to be distributed in the ratio of 2 is to 2 is to 1. बहुत सही है। प्रॉफिट को 2 is to 2 is to 1 बांटेंगे। Ignoring the above terms, net profit of one lakh eighty thousand for the year ended 31st March 2021 was distributed among three partners equally. मान गए? कर पाओगे सवाल?
देखो ना, मैं आपको पाँच मिनट के लिए वक्त दूँगा करने के लिए सवाल, तब मैं स्टार्ट करूँगा। क्या है सवाल में? पी क्यू आर तीन पार्टनर्स हैं, उनके कैपिटल ओपनिंग दे रखे हैं और PRTNERSHIP DEED क्या कहता है कि आर को रिम्यूनरेशन मिलेगा थर्टी सिक्स थाउजेंड, इंटरेस्ट मिलेगा five percent on capital, profit को डिस्ट्रीब्यूट करना two is two is to one में, ignoring the above terms, net profit 180 of the year ended was distributed among three partners. Pass rectifying entry, ये पास्ट एडजस्टमेंट का सवाल है। क्या करना आपको? पी क्यू आर, पी में डेबिट क्रेडिट, क्यू में डेबिट क्रेडिट, आर में debit credit and firm, firm में भी डेबिट क्रेडिट। मान गए? दो मिनट का वक्त आप लीजिए, एक बार अपने तरीके से स्टार्ट कीजिए, फिर मैं कराता हूँ, करके देखिए एक बार। ठीक है जी, सवाल मैं आपके सामने रखता हूँ। फोर्टी नाइन था, मैं हल्का सा हिंट देता हूँ, पूरा सवाल खुद कीजिएगा आप। क्या है सर? तीन पार्टनर है, पी क्यू आर फर्म, यहाँ भी डेबिट, यहाँ भी क्रेडिट, यहाँ भी डेबिट, यहाँ भी क्रेडिट, यहाँ भी डेबिट, यहाँ भी क्रेडिट, ये डेबिट, ये क्रेडिट। जब आपने प्रॉफिट को बांट दिया बिना कोई एडजस्टमेंट किए तो सारा प्रॉफिट वापस ले लो पहले। तो कितना प्रॉफिट वापस लिया? एक लाख अस्सी हज़ार। और फिर सारे पार्टनर्स को दे दिया, seventy two, seventy two and thirty six दे नहीं दिया, पहले डेबिट किया उसको, इसको डेबिट किया, इसको डेबिट किया, इसको डेबिट किया, तीनों डेबिट किया, और अल्टीमेटली वो अमाउंट किसको क्रेडिट कर दिया? फर्म को क्रेडिट कर दिया, फर्म को क्रेडिट कर दिया। कोई प्रॉब्लम? No sir. अब क्या करना है सर? अब आप जो चाहो वो करो। क्या करना है सर? अब आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दो, सैलरी दो। सैलरी किसको देना है? आर को देना है थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो आर को सैलरी दे दो। आर ये थर्टी सिक्स थाउजेंड क्रेडिट करो उसको। यहाँ हेडिंग लिखना सैलरी, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, मेरे पास जगह नहीं है, सैलरी लिखना, और यहाँ लिखना थर्टी सिक्स थाउजेंड, क्रेडिट दे दिया। अब क्या देना है? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना फाइव परसेंट। यहाँ पे अच्छी बात है कि ऑलरेडी आपको ओपनिंग कैपिटल दे रखा है तो बड़ा अच्छे से निकाल लोगे आप। क्लोजिंग दिया होता तो फिर ओपनिंग निकालना पड़ता। कितना होगा? थर्टी थाउजेंड का फाइव परसेंट फिफ्टीन थाउजेंड। यहाँ लिखो I O C fifteen thousand, then फिर हाँ मज़ा आ गया, मज़ा। हाँ फर्म को डेबिट भी करेंगे, फर्म को डेबिट भी करेंगे। और आईओसी तो कितना हो गया सब मिला के? थर्टी थाउजेंड, ये भी फर्म को डेबिट करेंगे। ध्रुव आपको समझ में आई बात?
ध्रुव कहाँ है? समय मारी ना, सो तो नहीं गए? नो सर। आईओसी के बाद क्या दोगे पार्टनर को और? बस कुछ नहीं, इतना आसान हो गया। क्या करें सर हम? अब जो प्रॉफिट बचता है उसको बांट दो पहले। चलो बताओ कितना बचता है? एक लाख अस्सी हजार में से क्या करो, thirty six thousand and thirty thousand minus कर दो, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड माइनस कर दो, सॉरी सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, हाँ चौदह हज़ार ये बच गया, वन लाख फोर्टीन थाउजेंड। ये क्या करेंगे, सारे पार्टनर्स को बांट देंगे। बांटना मतलब क्रेडिट करना, क्रेडिट कर दो वन फोर्टीन को, two is two two is two one में करना, वही रेशियो प्रॉफिट का। क्या हो जाएगा, दो दो चार एक पाँच से डिवाइड कर दो, तो फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, फोर फाइव एट जा forty and zero zero, twenty two thousand eight hundred आ रहा है देखो। और दूसरे कितना आएगा, डबल करो उसका, फोर्टी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। मज़ा आ गया। अब क्या करें, फॉर्म का डेबिट क्रेडिट तो कंप्लीट हो चुका है, अब पार्टनर्स का निकालें। बताओ कितना होगा, ये कितना होगा सेवेंटी टू थाउजेंड, और ये कितना होगा फोर्टी फाइव प्लस फिफ्टीन कितना होता है सिक्सटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। ये सेवेंटी टू थाउजेंड और ये फिफ्टी थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड, ये थर्टी सिक्स थाउजेंड और ये करोड़ क्या आ रहा है देखो, बाईस हजार सात उनतीस, तीस हजार तीन सौ, अब निकालो नेट इफेक्ट में क्या आता है, देखो नेट इफेक्ट में यहाँ क्या आ रहा है, चार सौ, ग्यारह हजार चार सौ आ रहा है ना। डेबिट ज़्यादा आ रहा है इसका, इसका डेबिट ज़्यादा आ रहा है ना, डेबिट साइड ज़्यादा आ रहा है तो डेबिट ही करेंगे। जौन सी बैलेंस निकाल रहे हैं ना, बैलेंस कौन सी है, डेबिट बैलेंस आ रही है। इसका कितना fifty three thousand one nine hundred तो होगा ही होगा, फिफ्टी फोर थाउजेंड हो गया, आठ हज़ार, अठारह हज़ार नौ सौ, एटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड आ सकता है, देखो आ रहा है, यह भी डेबिट होगा। और इसका देखो credit thirty thousand three hundred credit, match कर गया। ये डेबिट है, ये डेबिट है और ये क्या है, क्रेडिट है। एंट्री पास कर देंगे बड़े से, कोई दिक्कत है बताओ? नो सर, आराम से एंट्री पास हो जाए। क्या एंट्री पास करोगे? P Q to R, P Q to R. मज़ा आ गया। कितना कितना? ग्यारह हज़ार चार सौ, अठारह हज़ार नौ सौ, इसका कितना होगा? मज़ा आ गया। क्या कहते बच्चे, जल्दी बोलो। यस सर, आगे बढ़े। कैसे भी कर रखा लेकिन क्या है, सही है गलत है? Pass the journal entry to rectify the above. उसने वही किया है, बस जर्नल एंट्री करके कर दिया है। और एक बार जानते हो क्या है, मैं बता सुनो, मैं दोनों समझाता हूँ, सुनो। जो मैंने किया है उसमें क्वेश्चन यहाँ बना लो, पास्ट पा pass adjusting entry for the same.
अगर सवाल में लिखा हो पास एडजस्टिंग एंट्री तो जो मैंने किया वही सही किया। अगर सवाल में लिखा हो पास एडजस्टिंग एंट्री तो जो मैंने किया वो सही किया, लेकिन यहाँ क्या लिखा हुआ है? पास जर्नल एंट्रीज, एक एंट्री बात नहीं कर रहा है, to rectify the above errors. तो यहाँ ढेर सारे एंट्री पास करने हैं, कुछ नहीं होता है, जो वहाँ किया वही यहाँ होगा। देखो सबसे पहले पार्टनर्स को क्या कर दिया गया, डेबिट, और उससे पैसे निकाल लिए गए, पैसे वापस लिए गए, मतलब प्रॉफिट वापस लिए गए, मानते हो? और ए हाँ क्यों लिया हुआ है क्या? रुको रुको, अच्छा हाँ, जो मैंने किया वो गलत किया है, मैंने इक्वली देखा ही नहीं है। कॉन्सेप्ट तो आप समझ गए सवाल में क्या है, कॉन्सेप्ट समझ गए ना? हाँ हाँ, ये है, ये मैंने ये टर्म मैंने देखा ही नहीं, क्या हुआ है। हाँ, वह क्या है कि प्रॉफिट को two is to two is to one में बांटना था, और उसको बांटा किसमें है, इक्वली बांटा है, दो गलती है। तो मेरे सवाल में ये मिस्टेक है कि मैंने जो यहाँ पे ये किया है ना, ये अब अब मैं इतना सही नहीं करूँगा, आप खुद से कर लेना, ये गलत किया है। ये क्या होगा, ये होगा sixty thousand, sixty thousand and sixty thousand. मैंने पूरा सवाल ढंग से नहीं पढ़ा, इतना ही फर्क है। इसके फर्क से क्या होगा, इसके फर्क से पूरा आंसर ही चेंज हो जाएगा, और कोई मिस्टेक नहीं है और सब कुछ सही है, ये तो बिल्कुल सही है, बस होगा क्या कि ये पूरा आंसर चेंज हो जाएगा, इसका समेशन चेंज होगा, ये आंसर चेंज हो जाएगा। कभी कभार गलती करने का ही मजा होता है अपना, ये आंसर चेंज हो जाएगा, मुझे नहीं पता क्या होगा, दोबारा से करना पड़ेगा, समझ गए? लेकिन ये ये तभी हम पास करेंगे जब मुझे क्या करना हो, एडजस्टमेंट एंट्री पास करना हो, और कोई दिक्कत नहीं, और सब कुछ सही है, सैलरी आईओसी सब सही है। हाँ एक और मिस्टेक नहीं, कोई मिस्टेक नहीं है, कोई मिस्टेक नहीं है। क्यों नहीं मिस्टेक है? क्योंकि जो प्रॉफिट बचा एक लाख चौदह हजार का, उसको तो बांटना इसी रेशियो में था ना, पहले उसने इक्वली बांट दिया था, जो गलत किया था, तो गलती को मैंने सही करने के लिए उससे इक्वल रेशियो में वापस ले लिया उससे, सिक्सटी सिक्सटी सिक्सटी, अब दिया उसी रेशियो में। बहुत अच्छी बात है, मजा आ गया। कोई दिक्कत? नो सर, नो सर। अठारह लाख। आगे बढ़े? यस सर, आगे बढ़े। हाँ आप ऐसा कर लोगे, लेकिन अगर सवाल ने यहाँ क्या कहा है, सवाल ने कहा है कि आपको एडजस्टमेंट एंट्री पास नहीं करना है, आपको इसको रेक्टिफाई करने के लिए जर्नल एंट्रीज पास करना है। तो पहले आपने पार्टनर्स को डेबिट कर दिया, मानो ऐसा कि पुराने सारे गलतियाँ धुल गए और सारे प्रॉफिट वापस आ गए। उसके बाद क्या करेंगे, अब पार्टनर को सैलरी देंगे, लेकिन मैंने क्या किया है, जो वापस लिया है ना वो एडजस्टमेंट के नाम से वापस लिया है। किस नाम से लिया है? एडजस्टमेंट नाम से। क्योंकि कोई काम एक बार हम कर लेते हैं, ट्रायल बैलेंस बन जाता है, प्रॉफिट बन जाता है, बढ़ जाता है, और बाद में मुझे उसको सुधार करना होता है, उसको एडजस्टमेंट बोलते हैं। तो यहाँ क्या करेंगे, प्रॉफिट लॉस एडजस्टमेंट खोल लेंगे। अब हमारा एक लाख अस्सी हज़ार की प्रॉफिट कहाँ पड़ी हुई है, एडजस्टमेंट में पड़ी हुई है, और वहीं से निकाल के क्या करेंगे, आर को देंगे, वहीं से निकाल के पी क्यू आर को क्या करेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, ठीक है, और जो बच जाएगा बाद में उसको बांट देंगे, उसको बांट देंगे, जो बच जाएगा उसको बांट देंगे। जो हमने बांटा वो भी यही बांटा, देखो ना, हमने यही बांटा, देखो। तो कैलकुलेशन तो सारा मैंने कर दिया है, एंट्री आप पास कर लेंगे। मान गए बच्चे, सही बताओ। मैंने कहा ना गलती करना भी कभी कभार अच्छा होता है, खासकर लर्निंग के फेज में। क्यों? क्योंकि जो गलती हम एग्जाम में करेंगे वो गलती यही कर लें, ज़्यादा अच्छा है, वहाँ तो कम से कम ठीक से कर लेंगे ना, क्यों जी? यस सर। क्या कहते हैं, कर लोगे अब? फोर्टी नाइन सवाल करना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे profit and loss adjustment account बना करके एंट्री पास की गई है, और अगर लिखा होता पास एडजस्टिंग एंट्री तो हम ऐसे कर सकते थे, ठीक है, राइट जी, दोनों सही है अपने जगह पे।
और देखो ना यहाँ टॉपिक भी है, आप ऐसा तब करेंगे when adjustment journal entries in place of one adjustment entry. साफ साफ क्लियर कर दिया, एक एडजस्टमेंट एंट्री पास नहीं करना है, बल्कि ढेर सारे गलतियों के लिए एडजस्टमेंट एंट्री पास करना है। मतलब पीछे जाना है, जो जर्नल एंट्री पहले पास किया उसका रिवर्स एंट्री पहला पास करके प्रॉफिट वापस लेके फिर से एंट्री पास कर देना है। समझ गए? तो गलतियों का मिस्टेक को दो तरीके से कर सकते हैं दूर, एक तो ढेर सारे एडजस्टमेंट एंट्री पास कर लो, एक होता है one single adjustment entry pass करो। दोनों आज की क्लास में हो गया। राइट सर। देखो अब क्या सवाल है आपका, सवाल आता है इलस्ट्रेशन नंबर 48। क्या आप नहीं कर पाओगे? एक बार फास्ट ट्रैक पे मैं सवाल पढ़ता हूँ। Capital of X and Y, X Y Z on thirty first March amounted rupees 150, 550 and 11 lakh respectively. बहुत अच्छी बात है। क्लोजिंग कैपिटल दे रखा, divisible profits amount rupees 3 lakh, ये भी अच्छी बात है। Year ended was distributed in ratio four is to one is to one, profit को बांट भी दिया गया। आफ्टर अलाउइंग हाँ interest on capital 10%। During the year each partner withdrew 50,000 per month. During the year each partner withdrew 50,000 per month in the beginning of each month. During the year each partner withdrew 50,000 per month in the beginning of each month. During the year each partner withdrew 50,000 per month in the beginning of the each month. क्या हुआ है? साल के दौरान में हर पार्टनर ने पचास हज़ार रुपये निकाल लिया, लेकिन in the beginning of each month, beginning में इंटरेस्ट कैसे निकालते हैं आपको बताया था। Partnership deed was silent as to profit sharing ratio, मतलब इक्वल होगा, ठीक है। हाँ, and interest on drawing what but what provided for interest on capital 12%। देखो PARTNERSHIP DEED अगर साइलेंट है इसका मतलब प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा? इक्वल होगा, और आईओडी नहीं होगा, और आईओसी कितना होगा? 12% होगा। जबकि सवाल ने गलती क्या करी है कि आईओसी कितना परसेंट लगा लिया है? 10%, जबकि आईओसी 12% लगना चाहिए था। और सवाल ने गलती क्या करी है? प्रॉफिट को बांटा किस रेशियो में? Four is to one is to one में, जबकि बांटना कैसे चाहिए था बोलो? इक्वली बांटना चाहिए था। और यहाँ पे एक और मिस्टेक क्या है? मिस्टेक नहीं मतलब दिया क्या, गिवन क्या है? क्लोजिंग कैपिटल। तो क्या निकालना पड़ेगा? ओपनिंग कैपिटल। कैसे निकालेंगे?
क्लोजिंग कैपिटल से। क्लोजिंग कैपिटल में क्या करेंगे? आईओसी माइनस कर देंगे। आईओसी कितना? लेकिन इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं आईओसी माइनस करना, क्योंकि आईओसी जो टेन परसेंट भी निकाला गया होगा वो भी किस पे निकाला गया होगा? ओपनिंग कैपिटल पे। वो भी किस पे निकाला गया होगा? ओपनिंग कैपिटल पे। ठीक है जी। हाँ, डिविजिबल प्रॉफिट्स कितना है? थ्री लैक्स है। तो पहले क्या करो, डिविजिबल प्रॉफिट्स को क्या करो, माइनस कर दो। देखो ना, हाँ उसमें करेंगे माइनस। एक लाख पचास हजार है, हल्का सा मैं समझाता हूँ, करके रखिएगा आप लोग। दूसरा है पाँच लाख पचास हजार और तीसरा है ग्यारह लाख, है ना? बोलो, इसमें क्या कर दें, लेस कर दें क्या प्रॉफिट? तीन लाख की प्रॉफिट है, चार इज टू एक इज टू एक, four is to one is to one, छः से डिवाइड कर दो, फिफ्टी थाउजेंड, एक क्या होगा दो लाख, यहाँ क्या होगा पचास हजार, और यहाँ क्या होगा पचास हजार। मजा आ गया। पंद्रह, एक लाख पचास हजार में से क्या किया, दो लाख माइनस पचास हजार माइनस पचास हजार माइनस। ठीक है जी। अब बताओ क्या करें, जब ये माइनस होगा बताओ कितना आएगा ये, एक पचास में से दो लाख माइनस तो क्या आएगा, माइनस फिफ्टी थाउजेंड। दूसरा कितना आएगा, हम्म, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, एक चीज और है ना, ठीक है। पार्टनर्स ने ड्राइंग भी तो करी है ना, ड्राइंग को प्लस तो करोगे, ड्राइंग भी तो किया है, हाँ ड्राइंग ऐड भी होगा। हाँ पहले ये बताओ कितना हो गया माइनस करके, ये आ गया फाइव लाख और ये कितना आ गया दस लाख पचास हज़ार। अब इसमें ऐड क्या कर दो, ड्राइंग्स, ड्राइंग्स कितना है बोलो जल्दी से, सिक्स लाख ड्राइंग प्लस करो, और यहाँ कितना ऐसा करने के बाद क्या बचेगा यहाँ पे? पाँच लाख पचास हज़ार और यहाँ पाँच लाख पचास हज़ार, सॉरी यहाँ ग्यारह लाख और यहाँ सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये आ गया ओपनिंग कैपिटल, मान गए जी? लेकिन अभी भी ये ओपनिंग कैपिटल नहीं आया, पूछो क्यों? आईओसी इसमें अभी भी इंक्लूडेड है, मान रहे बात को? तो आईओसी इंक्लूड है तो मुझे कैसे आईओसी जब मेरे को पता ही नहीं तो क्या करूं? तो यहाँ पे एक चालाकी करनी पड़ेगी, टेन बाई हंड्रेड टेन करनी पड़ेगी, यहाँ भी टेन बाई हंड्रेड टेन। पूछा क्यों? पूछो क्यों? क्योंकि इसमें तो आईओसी ऑलरेडी इंक्लूडेड है ना, तो हम क्या करेंगे, हंड्रेड टेन कर देंगे। इसमें आईओसी इंक्लूडेड है, यहाँ हंड्रेड टेन कर देंगे, यहाँ भी इंक्लूडेड है, हंड्रेड टेन कर देंगे। मान गए? देखो कितना आईओसी आता है, आईओसी देखो कितना आता है, बताओ। पाँच लाख पचास हज़ार का टेन बाई हंड्रेड टेन कितना आएगा आईओसी? आईओसी आ जाएगा फिफ्टी थाउजेंड शायद, फिफ्टी थाउजेंड। यहाँ कितना आ जाएगा? एक लाख। यहाँ कितना आ जाएगा? एक लाख पचास हज़ार। समझे जी बच्चा, सुन रहे हो? ये आईओसी आ गया। अब जब तुम्हें आईओसी, आईओसी मिल गया तो आईओसी क्या करेंगे? आईओसी को लेस करते हैं कि ऐड करते हैं? लेस करते हैं। ओपनिंग कैपिटल निकालने के लिए आईओसी लेस करेंगे, लेस करेंगे तो अब ये ओपनिंग कैपिटल कितना आएगा? पाँच लाख आएगा। अब ये कितना आएगा? दस लाख आएगा। अब ये कितना आएगा? पंद्रह लाख आएगा। बड़ा मजा आया। ओपनिंग कैपिटल आ गया ना तुम्हारे पास, लिखते जाओ, ओपनिंग कैपिटल आ गया। एक बार जब ओपनिंग कैपिटल आ गया तो मज़ा आ गया, क्योंकि मुझे पता है कि अब ओपनिंग कैपिटल मिलने के बाद हम क्या करेंगे, इंटरेस्ट कितना परसेंट चार्ज करेंगे? ट्वेल्व परसेंट। अब आईओसी क्या कर देंगे? ट्वेल्व परसेंट कितना हो जाएगा? सिक्सटी हज़ार, सिक्सटी थाउजेंड, एक लाख बीस हज़ार और वन लाख एटी थाउजेंड। मज़ा आ गया। अब ये आईओसी चार्ज करेंगे, पुराना आईओसी भूल जाएंगे, मतलब ये क्रेडिट करेंगे।
हाँ पहले वाला डेबिट ले लेंगे। अब जब मुझे आईओसी मिल गया है, पहले वाला आईओसी को हम डेबिट कर देंगे, इस वाले आईओसी क्रेडिट कर देंगे। तो क्या अब हम एडजस्टमेंट टेबल नहीं बना सकते? बोलो जरा। मुझे पुराना आईओसी पता है, मुझे नया आईओसी पता है, मुझे प्रॉफिट ऑलरेडी पता है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की कोई बात हुई नहीं है, ठीक है। अब ये बताओ, अब आपके पास जो प्रॉफिट है, आ जाओ यहाँ आ जाओ। अब क्या करो, देखो यहीं पे इन्होंने एडजस्टमेंट एंट्री पास करने के लिए कहा है ना, तो एडजस्टमेंट एंट्री पास कर देंगे। क्या करेंगे यहाँ पे, कितने पार्टनर से बताओ, सवाल नंबर कौन सा है, फोर्टी एट है। यहाँ क्या लिखोगे एक्स, यहाँ क्या लिखोगे वाई, यहाँ जेड, यहाँ क्या लिखोगे फर्म। ये डेबिट, ये क्रेडिट, ये डेबिट और ये क्रेडिट, ये डेबिट और क्रेडिट, ये क्या डेबिट और ये क्रेडिट। मान गए जी? बोलो। फर्म ने क्या किया था, प्रॉफिट उसको बांट दिया था, तो वो प्रॉफिट उससे अब वापस लो। लिया वापस कितना, दो लाख पचास हजार, पचास हजार। फर्म को क्रेडिट कर दो दो लाख, सॉरी सब मिला के कितना, तीन लाख। और यहाँ क्या करो डेबिट, दो लाख पचास हजार एंड पचास हजार। समझे जी बात को? और पहले आईओसी कितना दिया था, पहले आईओसी पचास हजार, एक लाख एंड एक लाख पचास हजार, तो वो आईओसी वापस ले लो। तीनों मिला कितना हो गया, पचास, एक लाख, एक लाख पचास हजार, तीनों मिला कितना हो गया, ये दो लाख हो गया। दो लाख आईओसी वापस लो, इस पे कितना पचास हजार, इस पे कितना पचास हजार है, एक लाख, एक लाख, यहाँ एक लाख पचास हजार। तो मुझे नहीं पता क्या है, देखो पचास हजार, एक लाख, एक लाख पचास हजार, तो यहाँ तीन लाख होगा फिर, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मैंने गलत मार दिया था पहले, वापस ले लिया। अब जो नया इंटरेस्ट ऑन कैपिटल वो कितना है, साठ हजार, एक बीस, एक अस्सी, तो दे दो साठ हजार, एक बीस और एक अस्सी, और तीनों मिला कितना हो गया, तीन लाख साठ हजार। तीन लाख साठ हजार यहाँ पे डेबिट कर दो। अरे बाबा समझ में आई बात?
ध्रुव, पुराने, पुराना इंटरेस्ट क्या किया ध्रुव? वापस ले लिया और नया इंटरेस्ट दे दिया। दिक्कत है कोई? नहीं सर। राइट। क्या आईओडी के बारे में कुछ बात हुई या नहीं हुई है? तो क्या करना चाहिए? अब फाइनली प्रॉफिट निकाल के बांट देना चाहिए। तो ये कितना प्रॉफिट हुआ? छः लाख, तीन लाख साठ हज़ार माइनस कर दो, कितना बचता है? दो लाख चालीस हज़ार। क्या करो, उसको बांट दो। किसमें? एक्स वाई जेड में। किस रेशियो में? इक्वली ना, बोलो ना यार। हाँ इक्वली बांट दो। Eighty thousand, eighty thousand, eighty thousand. Profit कैसे निकाला? तीन लाख, तीन लाख, छः लाख प्रॉफिट हो गया। तीन लाख साढ़े हज़ार उसमें से एक्सपेंडिचर कर दिया इंटरेस्ट का, दो चालीस बच गया। ठीक है, अब क्या है कि अब इसका नेट इफेक्ट निकालो। दो लाख पचास हजार, ये कितना? एक लाख चालीस हजार, कितना बच गया यहाँ पे देखो, एक लाख दस हजार, क्या हो गया डेबिट। एक लाख पचास हजार और दो लाख, क्या बच गया? पचास हजार। पचास हजार क्रेडिट। यहाँ क्या हुआ? दो लाख तीस हजार और एक लाख अस्सी हजार, पचास हजार डेबिट। देखो जी बच्चों, मैंने मिस्टेक क्या किया है, ये एटी थाउजेंड यहाँ डेबिट में लिख दिया, ये कहाँ जाएगा? क्रेडिट में। पहला मिस्टेक। तो ये दोनों मिला कितना हो जाएगा? दो सिक्सटी हो जाएगा और ये हो जाएगा दो लाख। तो यहाँ बचेगा क्या? यहाँ बचेगा सिक्सटी थाउजेंड क्रेडिट बचेगा। तो sixty thousand credit, fifty thousand credit और one lakh ten thousand debit. तो क्या एंट्री पास करोगे? Y's capital account debit, Z's capital account debit to what?
उल्टा कर दिया, उल्टा कर दिया, हाँ उल्टा कर दिया। हाँ यहाँ लिखो टू टू लिख दो और क्या, यहाँ कर दो टू वाई टू जेड, ऊपर क्या लिख दो, एक्स कैपिटल अकाउंट डेबिट कर दो। कितना हो गया, एक लाख दस हज़ार, ये कितना हो गया पचास हज़ार, और ये कितना हो गया साठ हज़ार। अब रिमेनिंग जितने सवाल है अनसॉल्व आपके होमवर्क हैं, सुन रहे हो, और साथ साथ इसके बीच के कुछ सवाल बच गए हैं, वो भी आपका होमवर्क है, मान गए? ठीक है जी। अब कर सकते हो सवाल, नहीं कर सकते हो? देखो जब तक तुम खुद से नहीं भिड़ोगे, जब तक तुम खुद से ट्राई नहीं करोगे, गलतियां नहीं करोगे, तब तक सवाल बनेगा नहीं आपसे। इसमें कोई मुश्किल नहीं है, इसमें मुश्किल यही है कि आप प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करते ही अपने आप आपका आसान होने लगेगा। आज के लिए बस इतना ही, अगली क्लास में फिर मिलेंगे। God bless you all, take care, bye bye, see you.